नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। आज के इस सेशन में, माइंड मैप के सेशन में हम बात करने वाले हैं methane and climate change. Methane और climate change का किस प्रकार का रिलेशन है, जो आज का समय पूरी दुनिया जलवायु परिवर्तन से गुजर रही है, climate change को फेस कर रही है, जहां हम बहुत सारी समस्याएं इसकी वजह से होते हुए देख रहे हैं। एक तरफ ग्लोबल वार्मिंग चल रही है, एक तरफ सी लेवल राइज हो रहा है, ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, अलग-अलग जगहों की जलवायु जो थी वो बदल रही है। जहां पहले बारिश नहीं होती थी वहां बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, जहां पहले अच्छी बारिश होती थी वहां बारिश नहीं हो रही है। प्रेसिपिटेशन, टेम्परेचर, सबके पैटर्न्स बदलते हुए हम देख रहे हैं। इसमें मीथेन का क्या रोल है, मीथेन नाम की जो गैस होती है उसका यहाँ पर क्या योगदान हमें देखने को मिलता है, उसके बारे में आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें methane's role in climate change, जलवायु परिवर्तन में इसका क्या रोल है, क्या योगदान है, क्या भूमिका है। अगर आप इसको देखेंगे तो मीन मीथेन जो है वो एक ग्रीन हाउस गैस के रूप में काम करती है। ग्रीन हाउस गैसेस आप जानते हैं, ऐसी गैसेस जो सन से आने वाले, सूर्य से आने वाले जो शॉर्ट वेव्स रेडिएशन होते हैं, लघु तरंगों वाले विकिरण होते हैं, उनको तो सतह तक आने देती हैं, लेकिन जब सतह गर्म होकर के वापस लॉन्ग वेव रेडिएशन रिलीज करती है, दीर्घ तरंगे जब रिलीज करती है, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन जिसे हम कहते हैं, भौमिक विकिरण जिसे हम कहते हैं, वो जब सतह से बाहर निकलता है तो उसको रोक लेती है। ये ग्रीन हाउस इफेक्ट हमें धरती पर जबरदस्त रूप से देखने को मिलता है। इसके अलावा भी कुछ और प्लेनेट्स है, जैसे वीनस पर ये ग्रीन हाउस इफेक्ट इतना ज्यादा है कि उसी की वजह से मीथ, वीनस जो है, शुक्र जो है, वो पूरे सोलर सिस्टम का सबसे गर्म ग्रह, हॉटेस्ट प्लेनेट हमें देखने को मिलता है। अर्थ पर भी अगर हम देखें, पृथ्वी पर भी अगर हम देखें तो जीवन के लिए ये ग्रीन हाउस इफेक्ट बहुत जरूरी है। अगर ये ग्रीन हाउस इफेक्ट नहीं होगा तो दिन तो हमारा अच्छा होगा, रात इतनी ठंडी होगी कि इस धरती का जीवन खत्म हो जाएगा। बहुत सारे छोटे जीव जो हैं वो तो पूरी तरीके से समाप्त हो जाएंगे। तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट हमारे लिए अच्छा है, लेकिन इसका जो, इसकी जो मात्रा है, जो क्वांटिटी है, वो अब बढ़ रही है। अब कुछ ऐसी गैसेस हमारे द्वारा रिलीज हो रही हैं, मनुष्य द्वारा रिलीज हो रही हैं, एंथ्रोपोजेनिकली कुछ ऐसे रिलीज हमें देखने को मिल रहे हैं जिसकी वजह से, जिसके कारण यहाँ ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। ये ग्रीन हाउस इफेक्ट का जो लेवल है वो बढ़ गया है, तो अब ये ज़्यादा हीट को ट्रैप करता है, ज़्यादा ऊष्मा को रोक कर रखता है, जिसकी वजह से ओवरऑल धरती गर्म होती हुई, ग्लोबल वार्मिंग होती हुई, वैश्विक तापन या भूमंडलीय तापन जिसे हम कहते हैं, वो स्थितियां बनती हुई दिखाई देती है। तो कुछ गैसेस हैं जो इस प्रकार का काम करती हैं, उन्हें हम ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एक ऐसी ही ग्रीन हाउस गैस है। मीथेन जिसके बारे में हम अभी बात कर रहे हैं वो भी ग्लोबल वार्मिंग का एक जबरदस्त पोटेंशियल रखने वाली गैस है। एंड इवन that हम जनरली कार्बन डाइऑक्साइड को इसके लिए आ, कसूरवार ठहराते हैं कि वो सबसे ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग कर रही है, लेकिन मीथेन गैस को अगर आप देखेंगे तो 100 ईयर के पीरियड में अगर हम देखें, 100 सालों के लंबे समय में अगर हम देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड से भी 25 टाइम्स ज्यादा, 25 गुना ज्यादा हीट को मीथेन गैस ट्रैप करती है। जितनी ऊष्मा को कार्बन डाइऑक्साइड एक सर्टेन अमाउंट, एक यूनिट अमाउंट अगर हम ले लें, इतनी कार्बन डाइऑक्साइड गैस है और इतनी ही मीथेन गैस है, ये गैस जितनी हीट को रोकेगी, ऊष्मा जितनी ऊष्मा को पृथ्वी से बाहर जाने से रोकेगी, उससे 25 गुना ज्यादा, 25 टाइम्स ज्यादा मीथेन गैस उस गैस उस हीट को रोकेगी। तो उसका पोटेंशियल जो है, क्षमता जो है वो बहुत ज्यादा, 25 टाइम्स ज्यादा लंबे समय में अगर हम देखें, 100 ईयर्स में अगर हम देखें तो देखने को मिलता है। सोर्सेज ऑफ द मीथेन क्या क्या होते हैं, कहाँ से मीथेन गैस हमें प्राप्त होती है? तो मीथेन गैस जो है मेन, अगर हम नेचुरल सोर्सेज की बात करें तो एग्रीकल्चर सेक्टर इसका एक मेन सोर्स देखने को मिलता है, जिसके अंदर लाइव स्टॉक स्पेशली गाय भैंस जो होती हैं, बकरियां, ये सब जो लाइव स्टॉक पशुधन होता है, इनके पेट में जो भोजन इनके द्वारा किया जाता है, वहां पर जनरली अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन जो होता है किसी भी ईडेबल आइटम या लिविंग आइटम जितना भी हम देखते हैं, जीवित जीव जितने भी हैं, पेड़ पौधे भी उसी में इंक्लूडेड हैं, सब में कार्बन प्रेजेंट है। उन्हीं पेड़ पौधों को, पत्तियों को, घास को गाय भैंस बकरी ये सब खाते हैं, ऊँट वगैरह खाते हैं। ये पेट में जब जाता है, पेट में ऑक्सीजन बहुत कम मात्रा में होती है, और पेट में जब ये मटेरियल जो है वो डाइजेस्ट होता है, पचता है, तो उस समय पर ये कार्बन रिलीज होता है। अगर कार्बन को बहुत ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन अवेलेबल हो तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी, कार्बन को बहुत कम मात्रा में ऑक्सीजन अवेलेबल हो तो कार्बन मोनोऑक्साइड मिलेगी, बनेगी, रिजल्ट के रूप में, परिणाम के रूप में मिलेगी। और अगर कार्बन को बिल्कुल भी ऑक्सीजन अवेलेबल ना हो तो वो मीथेन गैस में कन्वर्ट होती है। यहाँ पर भी उनके पेट में कार्बन ऑक्सीजन की उपलब्धता बहुत कम रहती है, जिसकी वजह से मीथेन गैस बनती हुई हमें दिखाई देती है। तो जो लाइव स्टॉक है वहां पर मीथेन मिलेगी। लैंडफिल्स, आपने कोई मटेरियल जो है वो ज़मीन के नीचे डंप कर दिया है, स्पेशली अगर वो ऑर्गेनिक मटेरियल है, अगेन वहाँ ऑक्सीजन की कमी होगी। जहाँ ऑक्सीजन की कमी होगी हमने देखा वहाँ पर मीथेन गैस बनेगी। तो यहाँ लैंडफिल्स, भूमि के अंदर जितना भी हम कुछ भी चीज़ें दबाएंगे, भूमि में डंप करेंगे। And oil and gas industry जो है यहाँ से भी मीथेन गैस अच्छी खासी रिलीज होती हुई हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट बात करते हैं comparison with carbon dioxide. Carbon dioxide से अगर हम इसकी तुलना करें तो longevity in the atmosphere methane की कम रहती है। कार्बन डाइऑक्साइड तो कई सेंचुरीज तक, कई शतकों तक आ, बनी रहती है, कई शताब्दियों तक बनी रहती है, लेकिन मीथेन गैस जो है वो जनरली लगभग 12 साल के आसपास इसका लाइफ स्पैन हमें देखने को मिलता है, जीवन काल लगभग 12 सालों का। यानी इस धरती पर अगर मीथेन गैस रिलीज हुई है तो वो अल्टीमेटली मोटा मोटी मोर और लेस 12 ईयर्स के आसपास रहेगी, उसके बाद वो अल्टीमेटली कार्बन मोनोऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगी।
तो 12 साल का ही समय इसका रहता है। कार्बन मोन, कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो लंबे समय तक, कई सेंचुरीज तक, जनरली 400 साल 500 सालों तक बनी रहती है। इमीडिएट इफेक्ट ऑन वार्मिंग अगर हम देखें तो वो मीथेन का ज्यादा होता है, क्योंकि मीथेन का लाइफ स्पैन भले ही छोटा हो, 12 साल ही ये बनी रहती हो सतह पर, लेकिन क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड से 25 गुना ज्यादा हीट को ट्रैप कर सकती है, उष्मा को यहाँ बाँध सकती है, रोक सकती है, तो ये इमीडिएट इफेक्ट बहुत ज्यादा दिखाएगी। इमीडिएटली जब भी ये रिलीज होगी अगले दो पाँच सालों में इसका प्रभाव गजब का रहेगा, जबरदस्त रहेगा और धरती एकदम से गर्म होती हुई हमें देखने को मिलेगी। तो इमीडिएट इफेक्ट जो है इसका, तत्कालीन प्रभाव जो है वो इसका जबरदस्त देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं मीथेन के एमिशन ट्रेंड्स की। मीथेन का जो उत्सर्जन है उसके क्या ट्रेंड्स हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो recent increase in methane level, अभी अभी अगर हम देखें तो धरती पर मीथेन का स्तर जो है वो बढ़ता हुआ हमें देखने को मिलता है। एटमॉस्फेरिक ऑब्जर्वेशन से जो डेटा हमें मिला है, वायुमंडल के ऑब्जर्वेशन से जो डेटा हमें मिला है वो कहता है कि sharp increase in atmospheric methane levels with significant contributions for natural and anthropogenic sources. चाहे हम नेचुरल सोर्सेज की बात करें, प्राकृतिक स्तर पर भी अगर हम देखें तो एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो कर रहा है, लाइव स्टॉक सेक्टर भी ग्रो कर रहा है, तो डेफिनेटली वहाँ से रिलीज होने वाली मीथेन और एग्रीकल्चर सेक्टर में जो मॉडर्न टेक्निक्स हैं उनका उपयोग अभी भी कम है, प्राचीन तरीकों का उपयोग ज्यादा है जिसमें कि मीथेन गैस का रिलीज होना ज्यादा देखने को मिल रहा है। तो नेचुरल सोर्सेज, प्राकृतिक स्रोतों से भी मीथेन की मात्रा बढ़ रही है और एंथ्रोपोजेनिक वे में मानव द्वारा निर्मित जो कारक हैं उनके अंदर भी मीथेन गैस का रिलीज होना हमें जनरली बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो दोनों ही कारण हैं वो और बढ़ा रहे हैं मीथेन की मात्रा को, ये रिसेंट ऑब्जर्वेशन हमें बता रहा है। रीजनल वेरिएशंस इन एमिशंस अगर हम देखें तो आर्कटिक सर्कल वाला जो क्षेत्र है, आर्कटिक रीजन या आर्कटिक ओशिन वाला जो क्षेत्र है, आर्कटिक महासागर वाला क्षेत्र, वो क्षेत्र बहुत ज्यादा green house gases specially methane का एमिशन करता हुआ दिखाई देता है। मीथेन हाइड्रेट जो है, मीथेन गैस पानी के साथ में बहुत कम टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर जमीन के नीचे दबी रहती है। पानी की गहराइयों में, समुद्रों की गहराइयों में, स्पेशली ठंडे क्षेत्रों में, आर्कटिक अंटार्कटिक वाले जोन्स में पानी के अंदर दबी रहती है। अब उस क्षेत्र से मीथेन का एक्सप्लोरेशन बहुत ज्यादा हो रहा है। साथ ही साथ क्योंकि ओवरऑल पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग चल रही है तो ओवरऑल समुद्रों का तापमान बढ़ रहा है। समुद्रों के तापमान के बढ़ने की वजह से जो वो एक्सट्रीम लो टेम्परेचर पर मीथेन गैस ट्रैप्ड थी, फंसी हुई थी, वो अब धीरे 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 रिलीज होती जा रही है। तो आर्कटिक रीजन जो है, आर्कटिक क्षेत्र, वहाँ से बहुत ज्यादा मीथेन गैस रिलीज होती हुई हमें देखने को मिल रही है।
नेक्स्ट हम बात करें efforts to monitor and control emissions, क्या प्रयास किए जा रहे हैं इसकी निगरानी रखने और इसको नियंत्रित करने के लिए। तो सैटेलाइट मॉनिटरिंग टेक्नोलॉजीज का उपयोग किया जा रहा है ताकि हम पूरे अर्थ पर मीथेन गैस का रिलीज किस प्रकार से देखने को मिल रहा है, क्या ट्रेंड देखने को मिल रहे हैं, कहाँ ज़्यादा हो रहा है, कहाँ कम हो रहा है, कौन सा देश ज़्यादा कर रहा है, ऐसी क्या गतिविधियाँ कर रहा है कि उस देश में ज़्यादा हो रही है, कौन से देशों में कम हो रहा है, ये सब चीज़ें हम यहाँ से सैटेलाइट की हेल्प से आसानी से मॉनिटर कर पाते हैं। And policy and regulatory measures, सरकारें जो हैं वो बहुत सारे ऐसे तरीके अपना रही हैं जिससे कि मीथेन की जो एमिशन है, उत्सर्जन है, उसको कम से कम किया जा सके ताकि हम इस ग्लोबल वार्मिंग से ज़्यादा आसानी से निपट सके। अल्टीमेटली हमारा उद्देश्य है, हम इस ग्लोबल वार्मिंग से भिड़ना चाहते हैं। हमारा टारगेट है कि हम डेढ़ डिग्री सेल्सियस या मैक्सिमम दो डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर को उससे ज़्यादा ना बढ़ने दें। आज से दो शताब्दी पहले सन 1800 में जिस प्रकार का टेम्परेचर था उससे दो डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा ना बढ़ने दे, ये जो टारगेट्स हमने ले रखे हैं वो अचीव किए जा सके। तो उसके लिए अलग अलग पॉलिसीज एंड अलग अलग रेगुलेटरी मेजर्स जो हैं वो अलग अलग देशों की सरकारों द्वारा लिए जा रहे हैं। अगर हम ग्लोबल लेवल पर देखें तो ऐसा ही एक global methane pledge नाम का इनिशिएटिव प्रयास यहाँ पर किया जा रहा है। इसके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। नेक्स्ट अगर आप आगे देखेंगे, बात करें हम impact on climate system, methane का जो जलवायु तंत्र है हमारा उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। ग्लोबल टेम्परेचर राइज में इसका बहुत बड़ा योगदान है। अगर हम वैश्विक स्तर पर देखें तो जो तापमान बढ़ रहा है, क्योंकि ये ऊष्मा को, हीट को ट्रैप करता है, फंसाता है मीथेन गैस। अगर ये एटमॉस्फेयर में बढ़ेगा तो हीट को ज़्यादा ट्रैप करेगा, जिसकी वजह से ओवरऑल टेम्परेचर जो है पृथ्वी का वो हमें बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, जिसे हम ग्लोबल वार्मिंग या वैश्विक तापन के रूप में जानते हैं। कन इसमें अगर हम देखें तो पहला तो अभी जैसा हमने देखा कि मीथेन का एमिशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, उत्सर्जन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसकी वजह से ओवरऑल हीट जितनी ट्रैप होगी वो ज़्यादा मात्रा में ट्रैप होती हुई, अधिक मात्रा में ट्रैप होती हुई हमें देखने को मिलेगी। दूसरा, हम इसके फीडबैक लूप में फंस जाते हैं। फीडबैक लूप सिस्टम जो है वो इसका काम करता है। मीथेन जैसे ही रिलीज होगी, अभी जो हमारा क्रायोस्फीयर है, जिसको हम हिममंडल कहते हैं हिंदी में, हिममंडल या क्रायोस्फीयर, जो ऐसे क्षेत्र जो पूरी तरीके से बर्फ से जमे हुए हैं, या परमाफ्रॉस्ट रीजन जो पूरी तरीके से बर्फ से जमे हुए हमें देखने को मिलते हैं, उन क्षेत्रों में बहुत सारा ऑर्गेनिक कंटेंट है, ऑर्गेनिक पदार्थ है, कार्बनिक पदार्थ है जो मीथेन के रूप में या किसी और रूप में बर्फ के नीचे ट्रैप्ड है, फंसा हुआ है। अब क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ये बर्फ पिघल रही है, ये सारी की सारी आइस जो है वो मेल्ट हो रही है, पिघल रही है और ये पिघलती चली जा रही है, जिसकी वजह से अंदर का जो मटेरियल उस बर्फ के नीचे ट्रैप्ड था, फंसा हुआ था, वो बाहर आ रहा है। अब वहाँ से बहुत सारी मीथेन गैस और रिलीज हो रही है। पहले ग्लोबल वार्मिंग हो चुकी है, नई मीथेन गैस और रिलीज हो रही है, वो ग्लोबल वार्मिंग को और बढ़ाएगी, और बढ़ाएगी, और बर्फ पिघलेगी, और बर्फ पिघलेगी, अंदर से और मीथेन निकलेगी, और मीथेन बढ़ी तो पृथ्वी और गर्म होगी, पृथ्वी और गर्म होगी तो और बर्फ पिघलेगी, एंड सो ऑन। ये प्रोसेस ऐसा ही चलता रहेगा। हम एक फीडबैक लूप के तहत फंस जाते हैं। जो मीथेन आज रिलीज हो रही है वो अगले 12 सालों तक रहने वाली है, लगभग 12 सालों तक रहने वाली है। तो 12 सालों तक वो इतनी ज्यादा और मीथेन रिलीज करवा देगी कि वो अगले 12 सालों तक इस पृथ्वी को और गर्म करती रहेगी। ऐसे ये पृथ्वी जो है वो और ज्यादा गर्म होती हुई, अर्थ हमें और ज्यादा वार्म होती हुई हमें देखने को मिलेगी। तो ये एक फीडबैक लूप के अंदर हम यहाँ पर मीथेन का लूप जो है वो हम यहाँ पर देखते हैं। वेदर पैटर्न्स पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, मौसमी प्रतिरूपों पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। एक तो एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस जो है उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ चुकी है। ऐसी जगह जहाँ पर पहले हीट वेव्स कम होती थी अब बहुत ज़्यादा हो रही हैं। पहले दो सालों में हीट वेव्स मिलती थी या पाँच सालों में हीट वेव्स मिलती थी या दस सालों में हीट वेव्स मिलती थी, आज हम हर साल पाँच बार सात बार हीट वेव्स आती हुई देख रहे हैं उन्हीं क्षेत्रों में। तो एक्सट्रीम टेम्परेचर कंडीशंस जो होती हैं वो यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। इसके अलावा प्रेसिपिटेशन पर भी इसका प्रभाव हमें देखने को मिल रहा है। जो वर्षण है, ओवरऑल पृथ्वी का जो वर्षण है उसके प्रतिरूप बदल रहे हैं। जिन जगहों पर बारिश पहले अच्छी होती थी वहां नहीं हो रही, ड्रॉट की कंडीशंस बन रही हैं। तो जिन जगहों पर पहले बारिश नहीं होती थी वहां फ्लड की कंडीशन, बाढ़ की स्थितियां बन रही, इतनी ज्यादा बारिश हमें देखने को मिल रही है। तो पैटर्न्स में चाहे हम टेम्परेचर पैटर्न्स की बात करें, चाहे हम प्रेसिपिटेशन पैटर्न्स की बात करें, सभी जगहों पर इसका बहुत जबरदस्त प्रभाव हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं मिटिगेशन स्ट्रेटेजीज, इसको समाप्त करने की क्या स्ट्रेटेजीज, क्या रणनीतियां लगाई जा रही हैं उसके बारे में अगर हम बात करें तो टेक्नोलॉजी इनोवेट की जा रही है, तकनीक को विकसित किया जा रहा है। Methane capture and utilisation, methane को पकड़ना और उसको किसी और जगह पर उपयोग में लाना, उसकी उपयोगिता और बढ़ाना, इसके लिए काफ़ी सारे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट जो हैं वो किए जा रहे हैं, नई नई तकनीकें विकसित की जा रही हैं। इंप्रूवमेंट इन एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, जैसा हमने देखा नेचुरल सोर्सेज में एक बड़ा सोर्स है एग्रीकल्चर, कृषि, तो उस कृषि क्षेत्र को बेहतर बनाना। आज की जो मॉडर्न टेक्निक्स है, आधुनिक तकनीकें हैं, जीरो टिलेज जैसी जो आधुनिकतम तकनीकें हैं, उनका उपयोग करके हम आ, मीथेन गैस के रिलीज को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं, काफ़ी हद तक इसको घटाया जा सकता है। तो ऐसे तरीके, मॉडर्न टेक्निक्स जो हैं, आधुनिक तरीके कृषि के, वो यहाँ पर अपनाए जाएं। इसके अलावा ग्लोबल लेवल पर अगर हम देखें, पॉलिसी लेवल पर क्या चल रहा है, तो ग्लोबल लेवल पर अगर हम देखें तो global methane pledge नाम का शपथ, वैश्विक मीथेन शपथ नाम का एक कार्यक्रम जो है यहाँ पर चलाया जा रहा है, जिसके अंदर लगभग 100 देश, 100 से भी ज्यादा देश जो है वो इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, जो कि 2030 तक ग्लोबल मीथेन लेवल को 30% तक रिड्यूस करने पर लगे हुए हैं। मतलब अभी जितना एमिशन हो रहा है वो 30% कम हो जाए। अगर अभी जो हो रहा है वो 100% है तो 30% कम यानी 70% ही रहे 2030 तक। ये हमारा टारगेट हमने ले रखा है। इसको हमने global methane pledge, pledge यानी शपथ, एक शपथ जो है वो ऐसी ले रखी है। और इसके अलावा नेशनल लेवल पर बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। अलग-अलग देश जो है वो अलग-अलग प्रकार के इनिशिएटिव्स, अलग-अलग प्रकार के प्रयास कर रहे हैं जिससे कि इसको कम किया जा सके, जिससे कि इसको रिड्यूस किया जा सके। इस पर काम चल रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें चैलेंजेस एंड फ्यूचर डायरेक्शंस क्या होंगी, इससे जुड़ी हुई चुनौतियां क्या हैं और भविष्य में हम इससे जुड़ी हुई आ, क्या दिशाएं देख सकते हैं, उनके बारे में अगर हम बात करें तो टेक्निकल एंड इकोनॉमिक बैरियर्स। सबसे पहला तो जो हम इस मीथेन को ट्रैप कर, जो अभी मीथेन इतनी ज़्यादा एटमॉस्फेयर में है, इसको ट्रैप करना, इसको पकड़ना और फिर इसको किसी और चीज़ में काम में लाना, ये तकनीकी रूप से लगभग हर जगह जो है हम इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी अभी डेवलप नहीं कर पाए कि सभी जगह पर ये काम आसानी से हो सके। तो टेक्नोलॉजिकल बैरियर है यहाँ पर हमारे पास में, तकनीकी अवरोध है यहाँ पर। और दूसरा, अगर हम सोचें भी कि अगर हमारे पास कहीं-कहीं ऐसी तकनीकें हैं भी तो उनको सब जगह पर लागू किया जाए तो ये महंगा बहुत है। इकोनॉमिक बैरियर, आर्थिक बाधा भी यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, जिसकी वजह से काम इतना आसान हो नहीं जाता है। हम सोच भले ही रहे हैं कि हम ऐसा कर दें, वैसा कर दें, मीथेन को ट्रैप कर दें, उसको किसी और जगह पर काम में ले लें ताकि ये आसानी से काम निपट जाए, लेकिन ये इतना आसान है नहीं। तकनीकी रूप पर भी और आर्थिक रूप में भी ये बहुत बड़ी समस्या जो है वो हमें देखने को मिलती है। और कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजीज, भविष्य में अगर हम देखें तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, ब्रॉडर क्लाइमेट पॉलिसीज लाई जाएं और विस्तृत जलवायु के लिए नई नई नीतियां जो हैं, पॉलिसीज जो हैं वो लाई जाएं, जो मीथेन और इस प्रकार के जितने भी और एमिशंस हो रहे हैं उन सब के लिए एक इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन लेकर के आए, एक एकीकृत समाधान हमारे सामने ला करके रखे कि कुछ ऐसे काम हम करें जिससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन एक साथ निकल जाए। ऐसी ब्रॉडर पॉलिसीज, विस्तृत रणनीतियां जो हैं या नीतियां जो हैं उनको बनाने की हमें जरूरत है। और कंटिन्यूअस रिसर्च एंड डेवलपमेंट इस क्षेत्र में होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। नए नए इनोवेशन किए जाए, नए नए तरीके अपनाए जाएं, कंटिन्यूअस रिसर्च एंड डेवलपमेंट चलता रहे ताकि हम और नए समाधान, हमें यहाँ पर उम्मीद जो है वो टेक्नोलॉजी से ही है, तकनीक से ही है। सस्ती तकनीक, बेहतर तकनीक जो हमारी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर के आ सके। आज हम climate change के लिए सबसे ज़्यादा जिसकी तरफ देख रहे हैं कि जो समाधान हमें दे सकता है वो है तकनीक, टेक्नोलॉजी। तो टेक्नोलॉजी अगर हमारे यहाँ बेहतर विकसित हो सकी, पृथ्वी पर बेहतर विकसित हो सकी, जिससे कि हम कम से कम इकोनॉमिक, जिन देशों की इकोनॉमिक कंडीशंस अच्छी नहीं है वो भी कम से कम इकोनॉमिक रिसोर्सेज के होते हुए भी, आर्थिक संसाधन किसी के पास कम भी हो, तब भी वो देश अपने methane emission को या ग्लोबल वार्मिंग को, अपने कार्बन फुटप्रिंट को कम कर सकें। ऐसी टेक्नोलॉजीज जो क्लाइमेट के लिए बेहतर हो, जो इकोनॉमी के लिए बेहतर हो, जो मानव के लिए बेहतर हो, ऐसी तकनीकों का उपयोग, उनका रिसर्च, उनका अनुसंधान और उनका विकास, डेवलपमेंट ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए। ये हमारे सामने एक सोल्यूशन जो है वो हो सकता है। तो ये हमारा पूरा एक माइंड मैप जो है वो कंप्लीट होता है, जो कि इसके बारे में बात करता है कि ये मीथेन गैस और ग्लोबल वार्मिंग से जुड़ी जो समस्या है उसको हम किस प्रकार से देखते हैं, मीथेन क्या कर सकती है, क्या कर रही है, इसको कम करने के लिए क्या किया जा रहा है और भविष्य में और क्या किया जा सकता है, सभी चीज़ों के बारे में हमने यहाँ पर बात करी है। जो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है आप सभी लोगों के लिए, जो वाई भारत मैटर्स इस साल के प्रीलिम्स के 2024 के एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन था, the India way and the why Bharat matters, ये दो किताबें आपसे पूछी गई थी। ये दो किताबें किस व्यक्ति ने लिखी हैं और उसमें से दोनों किताबें अगर आप देखेंगे तो पहली किताब ऑलरेडी आपको Ojaank Sir जो है वो पढ़ा चुके हैं, the India way last year sir ने जो है सेशंस लिए थे, पूरा एक सेशन जो है एक लंबे चौड़े सेशंस आपके द्वारा सर के द्वारा लिए गए थे आप सभी लोगों के लिए। इस बार जो नए सेशंस आपके लिए सर लेकर के आए हैं, वाई भारत मैटर्स, ये एक और किताब जो एस जयशंकर साहब की है, जो आपकी upsc प्रिपरेशन में खास तौर से आपकी प्रिपरेशन के लेवल को तो बूस्ट करेगी ही करेगी, आपके Answer Writing के लेवल को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जाएगी। आप एक बेहतर डायमेंशंस के साथ, बेहतर सोच के साथ अपने आंसर्स को लिख पाएंगे, ज़्यादा मार्क्स ला पाएंगे, अपने मार्क्स को बूस्ट कर पाएंगे। वो ये पूरा का पूरा सेशन जो है वो आपके लिए सर के द्वारा लाए जा रहे हैं। बहुत जल्दी ये सेशंस आने वाले हैं। अभी लिमिटेड समय के लिए इस सेशंस की फीस है सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़। भविष्य में ये फीस जो है वो बढ़ जाने वाली है। तो जो बच्चे अभी यहाँ जुड़ना चाह रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस होंगी, बाइलैंग्वेज क्लासेस होंगी, हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगी। जो बच्चे यहाँ जुड़ना चाह रहे हैं वो इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं, eight seven five zero seven triple one double zero या eight seven five zero seven triple one double two, या आप व्हाट्सएप कर सकते हैं eight two eight five eight nine four zero seven nine. इन पर व्हाट्सएप कॉल कुछ भी करके आप इस सेशन को बुक करा सकते हैं अपने लिए। जो भी बच्चे हैं, मैं सभी बच्चों को इनवाइट करूंगा यहाँ पर। हर वो बच्चा जो upsc की दुनिया में है उसके लिए ये सेशन डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये एक अलग इनोवेशन है जो आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। वैसा एक इनोवेशन आपको यहाँ पर मिलने जा रहा है, वैसा एक नवाचार आपको यहाँ मिलने जा रहा है, जहाँ हम आपके लिए हर रोज कुछ ना कुछ नया करने का प्रयास करते रहते हैं। तो डेफिनेटली आप इन सेशंस के साथ में जुड़ सकते हैं, इन सेशंस को एंजॉय कर सकते हैं, इन सेशंस के साथ में अपना नॉलेज लेवल बूस्ट कर सकते हैं।
नेक्स्ट, जो बच्चे मेंटरशिप प्रोग्राम के साथ में जुड़ना चाहते हैं, जो प्रॉब्लम्स आती हैं, समस्याएँ आती हैं बच्चों को पढ़ाई से रिलेटेड, पढ़ाई के अलावा सर टाइम टेबल नहीं मैनेज हो रहा, सर नोट्स नहीं मैनेज हो रहे हैं, सर आ, हमारा जो ऑप्शनल है वो मैनेज नहीं हो पा रहा, हम Answer Writing नहीं मैनेज कर पा रहे, ऐसी हज़ार प्रॉब्लम्स हर वो बच्चा जो यूपीएससी की तैयारी में है उन्हें आती है। तो यहाँ मेंटरशिप का कार्यक्रम जो है वो आपके लिए एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है, जो कि हर महीने आपके लिए अवेलेबल है। मंथली सेशंस के रूप में ये आपके लिए अवेलेबल है। इस महीने का सितंबर बैच जो है वो आज सेकेंड सितंबर से जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो जो बच्चे जुड़ना चाह रहे हैं वो सभी बच्चे यहाँ जुड़ सकते हैं। डिस्काउंट भी यहाँ पर अवेलेबल है। Four ninety nine rupees per month का बैच है ये, लेकिन फिलहाल आपको टू नाइन्टी नाइन रुपीज़, दो सौ निन्यानवे रुपये में ही ये अवेलेबल हो रहा है। ट्वेंटी सेशंस पर मंथ रहते हैं, हर महीने बीस सेशन जो है वो आपके यहाँ पर होते हैं। तो जो बच्चे यहाँ जुड़ना चाह रहे हैं डेफिनेटली इस बैच के साथ में जुड़ सकते हैं। एंड जो बच्चे CSAT से डरते हैं, मैथ्स से डरते हैं, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में CSAT मैथ्स का बैच आप लोगों के लिए एक मास्टरी कोर्स जो है सेवन डेज का, वो आपके लिए बॉबी सर लेकर के आए हैं। जो बच्चे जुड़ना चाह रहे हैं वो इन दिए हुए नंबर पर कॉल करके जानकारी बाकी की ले सकते हैं। हर बच्चा लगभग जो यूपीएससी की प्रिपरेशन में आता है मैथ्स से डर ही रहा होता है, CSAT से स्पेशली डर रहा होता है। इवन that आज के ज़माने में जिन बच्चों का बैकग्राउंड साइंस मैथ्स का होता है वो भी CSAT से डर रहे होते हैं। तो हर उन बच्चे के लिए, हर वो बच्चा जो यूपीएससी की दुनिया में है उसके लिए, और मात्र निन्यानवे रुपये में, कोई बहुत बड़ी फीस नहीं रखी है हमने यहाँ पर, हर बच्चे की हेल्प हो सके इसके लिए नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ये सेशंस आप लोगों के लिए अवेलेबल करवाए जा रहे हैं। जो बच्चे एनसीईआरटी से जूझ रहे हैं, सर हम अभी, अभी यूपीएससी की प्रिपरेशन में है लेकिन हमारे फंडामेंटल्स बेसिक क्लियर नहीं है, तो उन बेसिक्स को क्लियर करने के लिए एनसीईआरटी जो है आप सजे, आपको हमेशा सजेस्ट की जाती है। उन एनसीईआरटीज का पूरा कंप्लीट बैच जो है चैप्टर बाय चैप्टर बैच, एक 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 chapter, history, geography, polity, economy, इन सब में एक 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 चैप्टर सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के एनसीईआरटी का जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, हर वो चैप्टर आपको यहाँ पर पढ़ाया जाता है। तो चैप्टर बाय चैप्टर बैच जो है वो यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल है और उसमें भी ज़बरदस्त डिस्काउंट आपको मिल रहा है। बारह हज़ार रुपये का बैच मात्र दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में अभी आपके लिए अवेलेबल है। जो बच्चे यहाँ एनसीईआरटी के साथ में जुड़ना चाह रहे हैं वो डेफिनेटली इस बैच के साथ में जुड़ सकते हैं। सारे बैचेस हमारे ऑनलाइन हैं और साथ ही साथ बाईलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश का यहाँ पर कोई समस्या नहीं रहती, इंग्लिश में बैच जो है वो हमारा चलता है। और जो बच्चे ऑफलाइन जुड़ना चाह रहे हैं, गुरुकुल बैच के साथ में जुड़ना चाह रहे हैं, तो गुरुकुल बैच हमारा अभी आपको उस पर 50% का डिस्काउंट, 50% का डिस्काउंट गुरुकुल बैचेस पर आपको मिल रहा है। चाहे आप दो साल के बैच से जुड़ना चाहते हैं, चाहे एक साल के बैच से जुड़ना चाहते हैं। दो साल का बैच तीन लाख रुपए का है, लेकिन अभी 50% ऑफ आधी फीस में आपको डेढ़ लाख रुपए में मिल रहा है। और सेम ऐसे ही एक साल का जो बैच है वो दो लाख रुपए का है, लेकिन वो अभी आपको आधी फीस में यानी एक लाख रुपए में अवेलेबल हो रहा है। हमारा ऑफलाइन बैच है जो गुरुकुल कैंपस है हमारा नोएडा के अंदर, उस गुरुकुल कैंपस के अंदर हमारी क्लासेस चलती हैं। सारा शेड्यूल, क्लासेस, सुबह योगा से लेकर के शाम के खाने तक सारी चीज़ें हमारे द्वारा मैनेज की जाती हैं। आपको सिर्फ पढ़ना है, तो आपको कुछ नहीं करना। हम आपको जो रास्ता बता रहे हैं, जो ट्रैक बता रहे हैं, उस ट्रैक पे चलना है, पढ़ाई करनी है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। तो यहाँ आप इस बैच के साथ में, ऑफलाइन बैच के साथ में हमारे जुड़ सकते हैं। नए बैचेस जो हैं वो हमारे स्टार्ट हो रहे हैं सात अक्टूबर से। आ, हमारा नया बैच जो है गुरुकुल का, दो साल का नया बैच और एक साल का नया बैच, सारे नए बैच जो हैं वो इस डेट से स्टार्ट हो रहे हैं। तो जो बच्चे जुड़ना चाह रहे हैं eight seven five zero seven triple one double zero या double two double three double four double five, इनमें से किसी भी नंबर पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। तो ये आप लोगों के लिए कुछ अनाउंसमेंट्स थे। मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन के अंदर। नेक्स्ट सेशन के अंदर हम इसी प्रकार से नई जानकारी आपके साथ में, नई इन्फॉर्मेशन, नया नॉलेज जो है वो आपके साथ में शेयर करते रहेंगे। Thank you, thank you everyone.